Hello friends, Ayurveda and medicine channel में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, अक्सर हम अपनी ज़िंदगी में देखते हैं जब हम किसी से बात करते हैं तो उसका ध्यान हमारे चेहरे पर ज़्यादा होता है। एक सुंदर चेहरा हमें बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करता है। वहीं पर अगर आपके चेहरे का रंग कालापन या सांवलापन होता है तो लोग आपसे जल्दी अट्रैक्ट नहीं हो पाते हैं। ऐसे में दोस्तों, हमें अपने चेहरे को बेहतर बनाने का प्रयास करना चाहिए। हमें वो सभी प्रकार के तरीके अपनाने चाहिए जिससे कि हमारा चेहरा बहुत ही ज़्यादा सुंदर बन सकता है। अगर आप अपने चेहरे को सुंदर बनाना चाहते हैं तो आज की वीडियो आपके लिए ही बनाई गई है। दोस्तों, आज मैं आपको कुछ ऐसे तरीके बताऊंगा जिनका इस्तेमाल करके आप अपने चेहरे को बहुत ज़्यादा सुंदर बना सकते हैं। दोस्तों, एक सुंदर चेहरा हमें अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ने का मौका देता है, जिससे हम अपनी ज़िंदगी को बहुत ज़्यादा खुशहाल बना सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप अपने चेहरे के कालेपन और सांवलेपन को दूर करना चाहते हैं तो आज मैं आपको एक ऐसा घरेलू उपाय बताता हूं जो पूरी तरह से रामबाण है और आपके चेहरे को सुंदर बनाने में मदद करेगा। दोस्तों, आज के समय में चेहरे को सुंदर बनाने के लिए बहुत सारे लोग मेकअप का सहारा लेते हैं, जो कि दोस्तों उनको ज़्यादा तो फायदा नहीं देता है, लेकिन बाद में उनके चेहरे के ऊपर दाग धब्बे होने शुरू हो जाते हैं, जिनसे कि उन्हें बहुत ज़्यादा दिक्कतें आने लगती हैं। अगर दोस्तों आप नेचुरल तरीके से अपने चेहरे को बेहतर बनाना चाहते हैं तो आज का घरेलू उपाय सिर्फ आपके लिए है। चलिए दोस्तों, जानते हैं क्या है वो घरेलू उपाय और आपको इसका इस्तेमाल किस तरह से करना चाहिए।
दोस्तों, आज जो मैं आपको घरेलू उपाय बताने जा रहा हूँ वो बहुत ही ज़्यादा लाजवाब है। आपने कहीं ना कहीं सुना होगा हल्दी का इस्तेमाल करके चेहरे को बहुत ज़्यादा गोरा बनाया जा सकता है। लेकिन दोस्तों, क्या आप जानते हैं हल्दी हमारे चेहरे को चमक देने के साथ साथ एंटीबैक्टीरियल गुणों से भरपूर रहती है। इसके अंदर करक्यूमिन नाम का एक एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है जो कि फ्री रेडिकल से लड़ने में मदद करता है और चेहरे के काले धब्बों को हटाने में मदद करता है। इसका इस्तेमाल करके हम अपने स्किन के साथ साथ स्वास्थ्य का भी बहुत ज़्यादा फायदा उठा सकते हैं। चलिए दोस्तों, आज मैं आपको गोरा बनाने के टिप्स के अंदर दो ऐसे तरीके बताने जा रहा हूं जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद रहेंगे। सबसे पहला तरीका मैं आपको बता देता हूं। इसके लिए आपको चाहिए एक कटोरी के अंदर आधा चम्मच हल्दी, इसमें आपको एक चम्मच नींबू का रस और दो चम्मच दूध को अच्छी प्रकार से मिलाना है। इसके आपको एक पेस्ट सा तैयार करना है। जब पेस्ट पूरी तरह से तैयार हो जाए तो आपको अपने चेहरे या स्किन के उस हिस्से पर लगाना है जहाँ पर सांवलापन या कालापन बहुत ज़्यादा आ गया है। अगर आपके शरीर पर कहीं दाग धब्बे हैं तो भी आप इस उपाय को अपना सकते हैं। इसके लिए दोस्तों आपको अपने स्किन पर इस पेस्ट को अच्छे प्रकार से लगाना है। पंद्रह से बीस मिनट बाद जब ये पूरी तरह से सूख जाए तो इसके बाद आपको अपने चेहरे या स्किन को पूरी तरह से गुनगुने पानी या फिर साफ पानी से धो लेना है। आपको सप्ताह भर में दो से तीन बार इसका इस्तेमाल करना है। कुछ ही दिनों के अंदर आप देखोगे आपका चेहरा पहले से ज़्यादा गोरा हो गया है। चलिए दोस्तों, अब मैं आपको दूसरा तरीका बता देता हूँ जिसमें आपको हल्दी को मुल्तानी मिट्टी के साथ मिक्स करना है और आपके चेहरे को बहुत ही ज़्यादा रंगत मिलेगी। दोस्तों, आपने मुल्तानी मिट्टी का नाम सुना होगा, यह हमारे शरीर के साथ साथ हमारे चेहरे के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद रहती है। इसके लिए दोस्तों आपको चाहिए दो चम्मच मुल्तानी मिट्टी, इसमें आपको आधा चम्मच हल्दी का पाउडर, एक चम्मच शहद और आपको इसमें थोड़ी सी मात्रा में गुलाब जल को मिला लेना है। इसके बाद दोस्तों आपको इसका एक पेस्ट तैयार करना है। जब पेस्ट पूरी तरह से तैयार हो जाए तो आपको अपने इसे चेहरे और गर्दन वाले हिस्से पर लगाना है। आप इसे अपने हाथ या पैरों पर लगा सकते हैं। अगर आपके शरीर पर कहीं दाग धब्बे हैं तो भी आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। पंद्रह से बीस मिनट बाद जब यह पूरी तरह से सूख जाए तो आपको अपने चेहरे या फिर स्किन के उस हिस्से पर जहां पर आपने इसे अप्लाई किया है अच्छी प्रकार से धोना है। इस उपाय को अगर आप सप्ताह में दो बार इस्तेमाल करोगे तो आपके चेहरे के अंदर बहुत ही अच्छी रंगत आएगी।
फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की वीडियो। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी यह हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। हम उम्मीद करते हैं आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है, इसलिए दोस्तों आप हमारी इस वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिल सके।